अस्सलाम वालेकुम, welcome to chef in the kitchen. कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग? उम्मीद है कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों से Chocolate Strawberry Swiss Roll की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। Swiss Roll केक से भी ज़्यादा tasty और बहुत ही सॉफ्ट होती है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली होती है। तो इसे घर पर बनाना बहुत ही आसान है। इसे आप ओवन में या कढ़ाई में दोनों में भी बना सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। इसे बनाने के लिए मैंने 5 एग ले लिया है। तो यहाँ पे हमें एक यॉक और एक वाइट को सेपरेट कर लेना है। एक वाइट को आप बड़े बाउल में रखिए क्योंकि हमें उसे विस्क करना है, और दोनों को पहले आप सेपरेट कर लें। तो यॉक और वाइट सेपरेट हो गया है, तो हमें इसे विस्क करना है। तो इसे आप 20 मिनट्स तक कंटिन्यू विस्क करें और इसे विस्क करते टाइम आप इसमें शुगर ऐड करते जाएं। तो यहाँ पे मैं 60 ग्राम शुगर ले ले रही हूँ, तो उसे डालते जाओ और इसे विस्क करें। इसे विस्क तब तक करना है जब तक ये बिल्कुल फोम की तरह ना हो जाए। तो 20 मिनट्स आप बिल्कुल टाइम देखकर आप इसे विस्क करें। तो ये विस्क हो चुकी है। तो अब मैं इसमें एक यॉक डाल दे रही हूँ और इसमें डाल देती हूँ हाफ टी स्पून वैनिला एसेंस। और अब हम इसे 5 मिनट्स ब्लेंड करेंगे, विस्क करेंगे। और ये विस्क हो चुकी है। तो अब हम ब्लेंडर को साइड में रख देते हैं। और अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ 60 ग्राम ऑयल और 60 ग्राम मिल्क। दोनों की क्वांटिटी हमें बिल्कुल इक्वल चाहिए। और अब मैं इसमें डालूँगी प्लेन फ्लावर 90 ग्राम और 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर। और यहाँ पे हमें ब्लेंडर यूज़ नहीं करना है, हमें स्पैचुला से बिल्कुल सॉफ्टली जेंटली हमें इसे मिलाना है ताकि इसमें लम्स भी ना रहे और ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ 30 ग्राम कोकोआ पाउडर और इसे डालने के बाद भी हम मिला लेते हैं। इस चीज़ का ख्याल रखिए कि यहाँ पे आप ब्लेंडर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। तो ये बैटर रेडी हो गई है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देखें, बिल्कुल पतली, इतनी ही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए रोल बनाने के लिए। तो जिस ट्रे में आप बना रहे हैं तो उस पर बटर पेपर लगाकर आप इसे पहले ग्रीस कर लें। आप इसे ओवन या कढ़ाई दोनों में भी बना सकते हैं। तो इसमें सारे बैटर को डाल दे रही हूँ। ओवन को मैंने प्री हीट करने के लिए 5 मिनट्स के लिए रख दिया है। तो इसे 2 से 3 बार कर देते हैं टैप। और अब मैं इसे डाल देती हूँ ओवन में। और अब मैं इसे कन्वेक्शन मोड पे 160 डिग्री सेल्सियस पे 5 मिनट्स के लिए लगाऊंगी। अगर आप इसे कढ़ाई में बना रहे हैं तो इसे 10 मिनट्स ही कुक करें, इसे हमें ओवर कुक नहीं करना है। तो ये कुक हो चुकी है। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ।
बस इसे हमें थोड़ा ठंडा करना है ताकि हम इसे टच कर सकें और इसे टर्न कर सकें। तो इस तरीके से बोर्ड में हम इसे टर्न कर देते हैं। और इसके ऊपर जो बटर पेपर है हम उसे रिमूव कर देंगे और इसे साइड में रख देती हूँ और क्रीम तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पे एक बाउल में डाल देती हूँ व्हिप्ड क्रीम और इसे विस्क कर लेती हूँ। इसे two to three minutes whisk करें तो ये क्रीम रेडी हो गई है, ये देखें। तो बटर पेपर पे हमें थोड़े से कोका पाउडर को स्प्रिंकल करना है और इसके ऊपर जो केक रेडी की हूँ उसे डाल देती हूँ और उसके ऊपर लगा देती हूँ व्हिप्ड क्रीम। तो इसकी एक लेयर आप लगा दें इसके ऊपर। और कुछ स्ट्रॉबेरी की स्लाइसेस मैंने काट के रखी है तो उसे भी डाल देती हूँ। और अब मैं इसे फ़ोल्ड कर देती हूँ। तो इसे आप बहुत ही सॉफ्टली, बहुत ही जेंटली फ़ोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप इसे बटर पेपर की हेल्प से आप इसे फ़ोल्ड करें। इस टाइम पर थोड़ी सी आप जेंटली इसे फ़ोल्ड करेंगे और ये फोल्ड हो गई है। तो अब हम इसे टाइट से इसकी रोल बना देंगे। बिल्कुल टाइट हाथ से आप इसकी रोल बनाएं और दोनों तरफ से इसे पैक कर दें। और पैक करने के बाद इसे दो घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएगी। दो घंटे हो चुके हैं तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। ये बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो इसके दोनों साइड्स को काट के हटा देती हूँ। ये देखिए कितना इजीली कट रहा है, बहुत ही सॉफ्ट बनी है। और अब इसके ऊपर एक लेयर लगा देती हूँ व्हिप्ड क्रीम। इस तरीके से क्रीम लगाकर अब इसे कवर कर ले। और एक स्ट्रॉबेरी की मैं फोर पीसेस कर ली हूँ तो उसे भी इस तरीके से लगा देती हूँ। बहुत ही ब्यूटीफुल Swiss Roll रेडी हो गई है। तो अब मैं इसे आपको काट कर दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना इजीली ये कट रही है, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली है। ये इतनी tasty बनी है कि इसे खाने के बाद आप केक भूल जाएंगे और इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दे, वीडियो को फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर मेरे चैनल में पहली बार आए हैं और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलती हूँ नई और शानदार रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।